नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। स्वागत है आप सबका एक नए वीडियो में। और आज की हमारी वीडियो एक Book review वीडियो होने वाली है। और आज हम जिस बुक का रिव्यू करेंगे उसका नाम है Hindu refugee camp Lahore by Sachin Garg. मैंने ये बुक अभी रिसेंटली रीड करी थी और लेकिन इसके अंदर काफ़ी सारी ऐसी बातें हैं जो मुझे अच्छी लगी और कुछ अच्छी नहीं लगी। तो इस वीडियो के अंदर हम इसका ओवरऑल रिव्यू करेंगे और जो सेकंड वीडियो आएगी वो तब आएगी, स्पॉइलर होंगे क्योंकि उस वीडियो के अंदर, तो वो मैं सेकंड पार्ट में अपलोड करूँगा। तो चलिए बिना देरी करे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब बात करते हैं बुक की जनरल इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो बुक का नाम है the Hindu refugee camp Lahore by Sachin Garg और इसके अंदर अराउंड 270 से लेके 280 तक पेजेस हैं। हाँ, 276 यानी ओवरऑल 280 पेजेस हैं इसके अंदर। और स्टोरी अराउंड 265 पेजेस तक ही रहती है, तो थोड़े से और पेजेस हैं, आप देख लेना। और ये टोटली इंग्लिश में लिखी हुई है और मुझे इसकी राइटिंग काफ़ी स्टाइल जो है वो की काफ़ी अच्छी लगी। मेरे पास इसका पेपर बैक वर्जन है, जैसे कि आप देख सकते हो, ये आपको किंडल में भी मिल जाएगा। अब बात करते हैं बुक के जॉनरा के बारे में। तो बुक का जॉनरा मेनली यहाँ पे जैसे आप देख सकते हो ऊपर एक लाइन लिखी हुई है based on a true story, ठीक है। लेकिन लास्ट में जो अबाउट ऑथर का जो एक्नॉलेजमेंट वाला पार्ट, थोड़ा सा पार्ट है, उसके अंदर लिख रखा है कि ऐसे कोई नोट था जिसको 3 से 4 पन्नों का नोट था, उसके ऊपर इन्होंने पूरी बुक लिख दी अराउंड 270। तो hats off to the author कि वो इतना अच्छा काम कर सकते हैं। लेकिन based on a true story लिखना मुझे थोड़ा सा ठीक नहीं लगा। इंस्पायर होता तो फिर भी थोड़ा सा ठीक लग सकता था। अब बात करते हैं बुक के प्लॉट के बारे में। तो बुक का प्लॉट कुछ ऐसा है जैसे आपको दिख रहा होगा, ये जो फ्रंट कवर पे भाई साहब बने हुए हैं, इनका नाम होता है गुलाम अली। तो ये गुलाम अली होते हैं और ये before independence British Indian army के अंदर काम किया करते थे। उसके बाद ये पाकिस्तानी आर्मी की तरफ शिफ्ट हो चुके थे और ये मेनली पाकिस्तान के अंदर फंस चुके हैं। इनको इंडिया आना है because इनकी सो कॉल्ड होने वाली वाइफ और हो चुका बच्चा इनका वेट कर रहा है इंडिया के अंदर, और ये इंडिया आएंगे नहीं आएंगे, कैसे आएंगे, क्या क्या होगा इनके साथ, थ्रू आउट द स्टोरी वही चीज़ें बताई गई है। तो आप इसको you know tragedy और थोड़ी सी लव स्टोरी और Partition Literature, इस तरह की चीज़ें आप इसको बोल सकते हो। अब बात करते हैं कि आपको ये बुक क्यों रीड करनी चाहिए। तो इस बुक को रीड करने के काफ़ी सारे अमेजिंग रीजंस हैं, जैसे कि इसकी जो वोकैब है बहुत अच्छी है, बहुत you know down to earth words को यूज़ कर रखा है, कहीं पे भी ज़्यादा उसको you know complex जो वर्ड्स होते हैं वो यूज़ नहीं करे, वोकैब अच्छा है, सेंटेंस फॉर्मेशंस भी अच्छे हैं, तो इसलिए अपन इस बुक को बिगनर फ्रेंडली बोल सकते हैं। और उसके अलावा भी इसके अंदर जैसे कि एडिक्टिव बहुत ज़्यादा है, एंगेजिंग रखती है through out the whole story. आपको कहीं पे भी बोर होने की ज़रूरत मुझे लगता नहीं कि लगती है। हाँ, थोड़ा सा क्रिंजी हो जाता है मटीरियल कहीं पे, तो उसके बारे में अपन अगली वीडियो में बात करेंगे। और अगर आप Partition Literature पढ़ने के फ़ैन हो तो हो सकता है ये बुक आपके लिए एक अच्छा रीड हो सके। अब बात करते हैं बुक की टाइम सेटिंग के बारे में। तो बुक के अंदर ऐसा सीन है कि 1958 के आसपास का टाइम दिखा रखा है मेनली, और उसके अलावा थोड़ा सा पोस्ट इंडिपेंडेंस और प्री इंडिपेंडेंस एरा के अंदर भी बुक जाती है, उसके थोड़े से ग्लिम्प्स अपन को मिलते हैं throughout the whole story book के अंदर रीड करने के लिए। तो हाँ, थोड़ा सा नैरेटिव ऑथर का उस तरफ भी गया है बताने। अब बात करते हैं बुक के फेवरेट कैरेक्टर के बारे में। तो मुझे बुक के अंदर एक कैरेक्टर है राजकुमार, वो मुझे सबसे अच्छा लगा because उसका जो काइंड हार्टेडनेस वाला नेचर है और you know हंसमुख जैसे वो हमेशा रहता है और लोगों के साथ चिल रखता है, लोगों को भी you know हमेशा हंसने के लिए मोटिवेट करता है, उनका दुख दर्द दूर करता है, उनकी बातें उनके साथ शेयर करता है। काफ़ी अच्छा नेचर लगा मुझे इसका। और ये जिस तरह से इसका throughout the character sketch draw कर रहा है ऑथर ने, वो भी काबिल तारीफ़ है। ये बंदा मुझे पर्सनली जो मेन हीरो, साइड हीरो वगैरह सबसे काफ़ी अच्छा है। इसका रोल इतना नहीं है लेकिन मुझे फिर भी ये बंदा बहुत अच्छा लगा। अब बात करते हैं कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में जो मुझे बुक के अंदर अच्छी नहीं लगी, तो वो ये है कि पूरी जो बुक है वो एक पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट को ध्यान में रख के बनाई हुई है। पूरी बुक उसी के through out the whole scenario जहाँ पे भी जितने भी क्रिएट होते हैं उसी के आसपास घूमते हैं। तो इसलिए हो सकता है कि ये किसी एक पर्टिकुलर कम्युनिटी के Sentiments को हर्ट करे, और हाँ, जहाँ तक मुझे लग रहा है शायद करेगी, बिकॉज मैं इतना you know sensitive person नहीं हूँ ऐसे इश्यूज़ को लेकर, लेकिन हाँ थोड़े बहुत मेरे को भी लगे हैं और मैं उसी के ऊपर सेकेंड वीडियो बनाऊँगा। मैं इस बुक को personally three out of five rating देना चाहूँगा, बिकॉज इसके अंदर स्टोरी का कंसेप्ट इतना सही मुझे नहीं लगा, बिकॉज जैसा कि ये क्लेम कर रहे हैं ऑथर कि ये ट्रू स्टोरी पे बेस है या फिर इंस्पायर भी अपन इसको मान सकते हैं, बिकॉज मुझे तो सिर्फ ये फिक्शन लगी, क्योंकि लास्ट पेज पे इन्होंने लिख रखा है कि चार, तीन या चार पन्नों की स्टोरी थी और ये उससे इंस्पायर होकर उन्होंने पूरी बुक लिखी है, उसी के ऊपर बेस लिखी है। तो हाँ, इसके अंदर मुझे लगता नहीं कि हो सकता है आप उससे इंस्पायर हुए हो तो आपको ट्रू नहीं इंस्पायर लिखना चाहिए था, तो वो चीज़ है, इसलिए मुझे बुक थोड़ी सही नहीं लगी। ये थोड़ी सी मिसलीडिंग टाइटल है और साथ में स्टोरी भी थोड़ी सी मिसलीडिंग लगती है मुझे, इसलिए मैं इसको थ्री आउट ऑफ फाइव देना चाहूँगा, बिकॉज ऑथर ने वर्क अच्छा करा है, उनकी लैंग्वेज अच्छी है, राइटिंग स्किल्स अच्छी हैं, लिखा क्या है उसके ऊपर अपन वैसे ही काफ़ी बात कर चुके हैं। अब बात करते हैं बुक के कंक्लूजन के बारे में। तो बुक का कंक्लूजन कुछ ऐसा है कि बुक की जो राइटिंग स्किल्स हैं ऑथर की वो काफ़ी अच्छी हैं, स्टोरी एंगेजिंग है और क्वाइट you know थोड़ी बहुत एग्रेसिव हो जाती है कहीं पे और क्रिंजी भी लगती है कहीं कहीं पे। तो लेकिन उसके अलावा अगर आप बात करो तो हाँ, थ्रू आउट स्टोरी सही है अगर आप पढ़ना चाहो तो। अगर आप बिल्कुल वो कहते हैं ना कि डाउन टू अर्थ से भी जो नीचे वाला लेवल हो गया, अगर आप उस लेवल के हो, जैसे हिंदी में वर्ड होता है सुनपात, ठीक है, तो अगर आप इतने नेग्लेक्ट कर सकते हो किसी चीज़ को तो हाँ आप ये बुक पढ़ सकते हो, काफ़ी सही बुक है। तो ये था Hindu refugee camp Lahore book का रिव्यू। और इसके अलावा मैं सेकंड पार्ट इस वीडियो का ज़रूर लाऊंगा जिसके ऊपर मैं बताऊंगा कि ये बुक मुझे क्यों सही नहीं लगी इतनी, और काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो मैं उस वीडियो के अंदर इसके बारे में बात करूंगा। तो हाँ, आप वो वीडियो चाहो तो देख सकते हो। आज की वीडियो में इतना ही। अब मैं मिलूंगा आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए be safe, stay healthy and keep reading. Bye.